देखो जब भी सांप और नेवले की लड़ाई होती है तो नेवला ही जीतता है ऐसा क्यों तो इसके पीछे कई कारण है पहला कारण तो ये है कि जो नेवला होता है वो बहुत ही जाइंट होता है और फूरती से काम करता है और दूसरा पॉइंट ये है कि जो इसकी स्किन होती वो बहुत ही मोटी होती है तो अगर साप इसको काट भी लेता है तो इसका जहर इसके अंदर नहीं जा सकता और तीसरा पॉइंट ये है कि अगर साप का जहर इसके अंदर घुस भी जाता है तो नेवले के पास एक ऐसी सक्ति होती है जिसे ऐसी टाई कोलीन जी सेप्टर कहा ज जाता है जिसकी वज़ा से जो भी साम का जहर इसके अंदर जाता है वो सारा का सारा वेस्ट हो जाता है और इस जहर का नेवले पर कोई भी हसर नहीं पड़ता इसलिए नेवला बिनर होता है